Hello, welcome to the my channel Rahman chemistry academy, जहाँ पे आप जानते हैं कि सिर्फ मैं कंटेंट पे ज़्यादा बात करता हूँ, ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं होती है इसमें। बेसिकली मैं आज, आज जो टॉपिक है मेरा वो शुरू होने वाला है Solid State के बारे में, जस्ट जो कड़ी पीछे चली आ रही है उसको अटैच कर रहा हूँ। आज का टॉपिक है मेरा density of solids, unit cell की डेंसिटी या कैसे निकालें, क्या तरीका होगा उसके लिए, उसको जानने की कोशिश करेंगे। थोड़ा सा मैंने कुछ चीज़ों ऊपर लिख दी है, देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये याद रखना है आपको। वन पिकोमीटर बराबर ten to minus twelve metre होता है और उसे centimetre ten to minus ten centimetre होता है। नैनोमीटर बराबर one hundred ten minus nine metre होता है। वन एंगस्ट्रॉम बराबर टेन माइनस टेन मीटर होता है। इसको हमेशा याद रखिए, ये बहुत यूजफुल होगा, इस, इस टॉपिक के लिए बहुत यूजफुल है। अगर आप z equal to one put करते हैं, सिंपल क्यूबिक के लिए वन एटम होता है, बीसीसी के लिए टू एटम होता है, z equal to four atom, ये आप ऑलरेडी प्रीवियस वीडियोस में कर चुके हैं। आज का जो मेरा टॉपिक है, जैसा कि आप जानते हैं कि डेंसिटी ऑफ सॉलिड्स का फॉर्मूला क्या होगा, तो density equal to mass of crystal upon volume of crystal, जो ऑलरेडी आप मास अपॉन वॉल्यूम का फॉर्मूला जानते हैं। सबसे पहला काम हमारा मास ऑफ Unit cell निकालना। तो मास ऑफ Unit cell किस पे डिपेंड करेगा, तो जाहिर सी बात Unit cell में कितने एटम प्रेजेंट है उस पर डिपेंड करेगा, और उस एटम का, उस पार्टिकल का मास क्या होगा। तो वही फॉर्मूला लिखा, Z into mass of particle, ये फॉर्मूला लिखा गया। मास ऑफ पार्टिकल मतलब एटॉमिक मास, अगर मॉलिक्यूलर तो मॉलिक्यूलर मास, जिसका भी वो Unit cell बना हुआ, Unit cell में कौन से एटम प्रेजेंट है। एक्चुअली बता दूं आपको, Unit cell में जो ए लिखा है, that is A is called edge length, क्योंकि ये दोनों एटम, दोनों न्यूक्लियस, दोनों एटम जब टच करते हैं आपस में, जैसा कि आप जानते हैं कि डायग्राम में यहाँ पे हम टच करते हुए नहीं दिखा रहे हैं आपको, सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पे, तो distance between two nuclei of the two atom जो है that is called edge length A कहलाता है। तो कहता है कि mass of unit cell put कर दिए, volume of unit cell put किया, तो mass upon volume is called density आप निकाल सकते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ Unit cell अगर हम क्यूब की बात करें तो क्यूब का फॉर्मूला ए क्यूब होता है, एज लेंथ का होल क्यूब। हम इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे हमेशा रखना कि हमारा जो डेंसिटी निकलता है वो हमेशा ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में निकलता है या किलोग्राम पर मीटर क्यूब में, ये ख्याल रखना है इन दोनों को। इसके अलावा कोई और यूनिट्स नहीं मिलेगा। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि अक्सर एज लेंथ जो दिया होता है ए की वैल्यू, वो हमेशा पिकोमीटर वगैरह, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम में दिया होता है, तो उसे हमें कन्वर्ट करना पड़ता है सेंटीमीटर में या मीटर वगैरह में। तो यहाँ पे देखिए mass of unit cell mass of particle पर डिपेंड करता है, तो Z equal to number of atom present, M equal to mass of particle, मतलब मोलर मास आगे बन जाएगा। और ए क्यूब का मतलब हमें एक एटम का मास निकालना, तो यहाँ पे हम मोलर मास जो निकलते हैं वो ग्राम में लिखते हैं, तो ग्राम में निकलने के लिए एक एटम के मास निकालने के लिए उसे एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा, नंबर ऑफ पार्टिकल से डिवाइड करना पड़ेगा। जितने एटम पार्टिकल प्रेजेंट है उससे हम एक एटम, एक पार्टिकल का मास निकाल पाएंगे। तो मोलर मास जो लिखते हैं दैट इज ऑलवेज ग्राम के टर्म में, मतलब वन मोल पार्टिकल के लिए होता है। अगर एक पार्टिकल के निकालेंगे उसे एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो वही फॉर्मूला है Z is equal to molar mass upon A cube into N A, N A का मतलब हो गया एवोगैड्रोज नंबर। इस पर न्यूमेरिकल अगर आप देखें तो बड़ा आसानी समझ में आएगा। देखिए calculate the number of atom, इसका मतलब हमें सिंपल सी बात है, यहाँ पे number of atom find out करना, मतलब एन फाइंड आउट करना है। ये नंबर ऑफ पार्टिकल और एटम पूछा गया तो हम ये फॉर्मूला पुट करेंगे। अगर कुछ और जेड पूछा गया, मोलर मास पूछा गया, डेंसिटी, तो हम एन ए का मतलब एवोगैड्रो नंबर ले सकते हैं, क्वेश्चन पर डिपेंड करता है। यहाँ पे देखिए मास ऑफ एटम दिया हुआ टू हंड्रेड ग्राम अमाउंट गिवन है। सीसीपी का मतलब क्यूबल क्लोज पैकिंग है, मतलब एफसीसी के बराबर है, तो जेड इक्वल टू आप यहाँ फोर एटम ले सकते हैं। और यहाँ पे एज लेंथ जो दिया हुआ 300 पिकोमीटर में दिया, तो जाहिर सी बात है आप डेंसिटी को निकालेंगे ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, तो यहाँ पे Z into mass upon A cube into, यहाँ पे हमने लिखा है नंबर, डेंसिटी को रिप्लेस कर दिया नंबर ऑफ पार्टिकल के, नंबर पार्टिकल को यहाँ पे ले आए। अब हमने वैल्यू यहाँ पुट किया, 4 एटम था, 200 यहाँ पे मास दिया हुआ ग्राम में, जनरल बात अगर मास के पूछा गया तो इसको एज लेंथ को हमने सेंटीमीटर क्यूब में चेंज किया, होल क्यूब किया, और यहाँ पे देखिए हमने 6 पुट किया है। ये 6 एक्चुअली क्या है कि आपका डेंसिटी यहाँ पे गिवन है 6 ग्राम पर सेंटीमीटर, डेंसिटी से अंदाज़ा लग गया कि हमें एज लेंथ को सेंटीमीटर क्यूब में चेंज करना है। तो इस तरह से आप सॉल्व करके खुद आंसर इसका निकाल सकते हैं। अगला सवाल देखिए, मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया आपको साफ साफ, एम का मतलब मोलर मास, एटॉमिक मास या mass of atom in gram, कुछ भी गिवन हो सकता है। एन ए हमेशा एवोगैड्रो नंबर की बात करेंगे। हमारे पास एक कंपाउंड है ए बी जो B C C structure form करता है। बी सी सी के लफ्ज़ से ही समझ पकड़ लेंगे आपकी जेड इक्वल टू यहाँ पे हमें 2 पुट करना होगा। एज लेंथ ए दिया हुआ पिकोमीटर में, डेंसिटी दिया हुआ ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, निकालना है हमें मोलर मास 120। तो डेंसिटी का सेकंड फार्मूला जो था आपका जेड, यहाँ पे आप 2 पुट करेंगे, मोलर मास आपके पास गिवन है 120 पुट कर देंगे। ए क्यूब आपके पास पिकोमीटर को आपको इसे सेंटीमीटर क्यूब में चेंज करना पड़ेगा, मतलब 250 into ten to power minus thirty centimetre cube हो जाएगा वो। 250 का whole cube ten to power minus thirty, thirty centimetre cube हो जाएगा। बाकी इस फार्मूले को पुट करके आप यहाँ पे देखिए आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ बीसीसी कहा था, यहाँ पे बीसीसी का मतलब यहाँ पे बीसीसी स्ट्रक्चर की बात की है, तो जाहिर सी बात यहाँ पे 1 नहीं बल्कि यहाँ पे 2 एटम पुट करना पड़ेगा, जेड इक्वल टू 2 होगा। यहाँ पे रॉन्ग है, इसको सही कर लीजिएगा आप। अगला देखिए सवाल यहाँ पे दिया हुआ 1 किलोग्राम क्रिस्टल मास दिया हुआ है, ten to power twenty five cubic unit cell, इतने नंबर ऑफ Unit cell दिए हुए हैं, with lattice constant 2 angstrom, calculate the density of metal. Lattice constant in angstrom यहाँ पे दिया हुआ है, 2 एंगस्ट्रॉम यहाँ पे, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। 2 एंगस्ट्रॉम का मतलब है edge length, lattice constant edge length, edge length equal to 2 into ten to power minus eight centimetre का होल क्यूब करेंगे आप, डेंसिटी का फार्मूला पुट किया, mass of unit cell ten to power यहाँ angstrom, density of the gram per centimetre cube में 1 किलोग्राम दिया हुआ मास देखिए, तो 1000 ग्राम यहाँ पुट कर दिया। तो सिंपल फार्मूला पे पुट करके आप इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कंटेंट इतना क्यूबिक Unit cell प्रेजेंट है आपके पास, उससे निकालना है। तो इस तरह से आप चीज़ों को कर सकते हैं, आसान हो जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पे भी क्वेश्चन दिया हुआ in A four B four unit cell the atomic mass of A और बी दिया हुआ 50 70, एज लेंथ दिया हुआ, फाइन डेंसिटी निकालना है। तो डेंसिटी का फार्मूला देखिए हम मोलर मास के हिसाब से पुट करेंगे, इसका मोलर मास यहाँ पुट किया। अब वॉल्यूम यहाँ पे हम जानते हैं A cube into Avogadro number, वो वैल्यू पुट करते हैं। और यहाँ पे ए बी, तो यहाँ पे अगर कुछ नहीं दिया हुआ है कि किस टाइप का ये Unit cell है, तो ऐसे केस में हम z इक्वल टू 1 मान के चलते हैं, इसे डेंसिटी निकाल सकते हैं। कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं कि प्रेशर का इंपैक्ट स्ट्रक्चर पे पड़ता है, ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। देखिए अगर हम प्रेशर इंक्रीज करते हैं NaCl टाइप स्ट्रक्चर पे तो वो कन्वर्ट हो सकता है C S I, C S C L type structure में, और coordination number can be increase 6 to 8 बढ़ सकता है इस कंडीशन में। अगर हम टेम्परेचर करेंगे, बढ़ाएंगे तो रिवर्स हो जाएगा, उल्टा 8 टू 6 बन जाएगा, कोऑर्डिनेशन नंबर डिक्रीज कर जाता है, सी एस सी एल से एन ए सी एल टाइप में कन्वर्ट हो सकता है। तो टेम्परेचर प्रेशर का इंपैक्ट एन ए सी एल और C S L type structure पे पड़ता है, इस पर थोड़ा याद रखना है।
अगर हम सी एस सी एल स्ट्रक्चर में जाएंगे तो नाइबरिंग सेल में कितने एटम जाएंगे, तो सेकंड नियरेस्ट नाइबर, मतलब एक अगर कोऑर्डिनेशन नंबर निकाला तो सिक्स एटम बाहर जाएंगे, एक दो एटम इनसाइड होगा सेकंड नियरेस्ट। तो ये इसी चीज़ को यहाँ समझाने के एन ए सी एल में आएंगे तो सेकंड नियरेस्ट नेबरिंग एटम कितने होंगे, ट्वेल्व सी एल माइनस होंगे, ट्वेल्व नियरेस्ट नेबरिंग सोडियम एटम में ट्वेल्व में। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखना, ये पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, आप इसको समझें, इस पर न्यूमेरिकल ज़रूर सॉल्व करें। न्यूमेरिकल आपको एन सी ई आर टी में भी अच्छे खासे मिल जाएंगे, इसके कुछ एग्जाम्पल्स बहुत अच्छे एन सी ई आर टी में दिए, उसको ज़रूर करने की कोशिश कीजिएगा। और एक्सरसाइज में थोड़े अच्छे क्वेश्चन नहीं है, बट एन सी ई आर टी के एग्जाम्पल्स बहुत अच्छे हैं जो अच्छे क्वेश्चन डेंसिटी के माने जाते हैं। तो I hope you understand this topics, you can give your feedbacks in the comment section, you can understand very well. Thank you very much to watching my video.